Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम शैलेट होटल कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस तीन सौ अट्ठासी रुपये और एक दिन में एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पिछले एक महीनों में 18 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। पिछले छः महीनों में ऑलमोस्ट 40 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक साल में चौंसठ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले पाँच सालों में 33 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। कंटिन्यूस गिरावट होने के बाद काफ़ी अच्छा रिटर्न इस कंपनीज ने दिया है। मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो 33 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो चलते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स पर। तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है हॉस्पिटलिटी होटल सेक्टर में काम कर रही है, commercial and retail operational real estate development sector में भी कंपनी काम कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑलमोस्ट आठ हज़ार करोड़ का है। stock का लो दो सौ ग्यारह रुपये, stock का है चार सौ दस रुपये। stock के पी की बात करें थ्री पॉइंट नाइन थ्री है। बुक वैल्यू सड़सठ रुपये अस्सी पैसा। डिविडेंड यील्ड जीरो जीरो है। कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। R O C point zero zero four percent है। रिटर्न ऑन इक्विटी पाँच परसेंट नेगेटिव है। प्रमोटर होल्डिंग इकहत्तर परसेंट की है और यहाँ पे आप देख सकते हो प्ले शेयर्स बत्तीस परसेंट है, यानी कंपनी के टोटल जो शेयर्स हैं 71 में से 32 परसेंट के शेयर्स यहाँ पे प्लेज हैं, यानी कंपनी ने इन पे लोन लिया हुआ है। डेप्ट की बात करें तो 1.90 है, जो कि छब्बीस सौ तिरसठ तैंतालीस करोड़ का डेप्ट देखने को मिला है। अगर कंपनी का डेप्ट एक से ज़्यादा होता है तो कंपनीज यहाँ पे रिस्की मानी जाती है। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, तो आप यहाँ देख सकते हो कंटिन्यूस काफ़ी लॉस होने के बाद अभी कंपनी का प्रॉफिट उनतीस करोड़ और 16 करोड़ देखने को मिला है। यहाँ बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस भी हमें काफ़ी लॉस देखने को मिला। अभी लॉस रिकवर होकर 18 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है। बैलेंस शीट में कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो यहाँ पे ऑलमोस्ट घटते हुए देखने को मिले। 1300 करोड़, 1200 करोड़, 1100 करोड़ एंड ग्यारह सौ पिचासी करोड़ के अभी लेटेस्ट रिजर्व्स हैं। और बोरोइंग्स की बात करें तो 2600 करोड़ के यहाँ पे बोरोइंग्स है, जो कि काफ़ी ज़्यादा और बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की, तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 71 परसेंट के स्टेक्स हैं, एफ I S के पास 1.82 परसेंट के स्टेक्स हैं, यानी एफ I S ने भी अपना पैसा विड्रॉ किया है। डी I S के पास 21.89 परसेंट के स्टेक्स हैं, यानी डी I S की बात करें तो डी I S ने अपना पैसा इंक्रीज किया है। और Nippon life India trust company के पास सात परसेंट के स्टेक्स हैं। S B I consumption opportunities fund के पास six point seven nine percent के स्टेक्स हैं। बाकी H D F C mutual funds, H D F C multi cap fund के पास two point eight eight percent के स्टेक्स हैं और अदर फंड्स ने भी काफ़ी अच्छा पैसा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और पब्लिक होल्डिंग मात्र चार परसेंट हमें देखने को मिली है। यानी ऑल ओवर इस कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं यहाँ पे थोड़े रिस्की देखने को मिले, क्योंकि काफ़ी टाइम से लॉस होने के बाद अभी कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं उसमें तेज़ी देखने को मिली है, बट कभी भी कंपनी को लॉस हो सकता है। यहाँ बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो कि कंपनी ने कब डिविडेंड, बोनस, stock स्प्लिट दिया है, तो वो भी हम यहाँ डिटेल्स चेक कर सकते हैं कॉर्पोरेट एक्शंस पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी ने कोई भी बोनस, डिविडेंड, stock स्प्लिट नहीं किया है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए इस प्राइस पे? अगर आप इस प्राइस पे इस कंपनी के शेयर को खरीदते हो तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की ये हो सकता है, क्योंकि पहले ही इस stock में काफ़ी तेज़ी हो चुकी है। अगर आप टॉप पर इस stock को खरीदोगे तो आपके लिए थोड़ा रिस्की ज़्यादा होगा, क्योंकि जब भी एक ऑल टाइम हाई पे stock होता है तो वहाँ से stock में कभी भी गिरावट देखने को मिल सकती है। और होटल सेक्टर का स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा रिस्की होते हैं। अगर आप इन कंपनी में इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हो तो थोड़ा रिस्क को देखते हुए इन्वेस्टमेंट करें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों।